बच्चों, कल्पना करो कि हम शहर के लाइट से और प्रदूषण से दूर हैं और अमावस की रात है। तब रात की सुंदरता देखकर हम चकित हो जाएँगे। हमें खुले आकाश में इतने तारे देखकर आश्चर्य होगा। ऐसी रात में हम शायद प्रकाश का एक दूधिया रंग का पट्टा देख सकते हैं। ये और कुछ नहीं बल्कि हमारी आकाश गंगा या निहारिका है, जिसे मंदाकिनी कहते हैं। निहारिका अरबों तारे, उनकी ग्रहमालाएँ और अंतरतारिकीय बदलों से और गैस, प्लाज्मा और धूल से बनती हैं। विश्व ऐसी अनंत निहारिकाओं से मिलकर बनता है। विश्व में ऐसी अरबों निहारिकाएँ हैं और दिलचस्प बात यह कि हबल दूरबीन से एक अवकाश का छोटा पट्टा 12 दिनों तक दिखा और दस हजार अलग-अलग आकार और रचना की निहारिकाएँ खोजी गईं। निहारिका तीन प्रकार की होती हैं, चक्राकार, दीर्घवृत्ताकार तथा अनियमित आकार की निहारिका। हमारी निहारिका चक्राकार है, उसे मंदाकिनी नाम दिया गया है। एंड्रोमेडा हमारी पड़ोसी निहारिका है, वो भी चक्राकार है। पता करने के लिए दिलचस्प बातें। प्रकाश की गति तीन गुना दस आठ मीटर पर सेकंड है प्रकाश वर्ष। ये समय का नहीं बल्कि अंतर का एकक है। ये एक वर्ष में प्रकाश ने पार किया हुआ अंतर है। विशेष अंतर बहुत बड़े होते हैं, इसीलिए वो प्रकाश वर्ष में ही नापते हैं। हमारे पास ही निहारिका कैनिस मेजर ड्वार्फ तक प्रकाश की गति से पहुँचने के लिए हमें पच्चीस हजार साल लगेंगे, क्योंकि ये निहारिका पृथ्वी से पच्चीस हजार प्रकाश वर्ष दूर है। तीन, यदि हम प्रकाश की गति से प्रवास करेंगे तो एक पल में पृथ्वी की प्रदक्षिणा सात से भी अधिक बार कर सकते हैं। सिर्फ आँखों से हम चार हजार तारे देख सकते हैं। हमें लगता है कि सूर्य ही सबसे बड़ा तारा है क्योंकि बाकी वस्तुओं से वो बड़ा दिखता है, किंतु सूर्य पृथ्वी से एक सौ पचास दस लाख किलोमीटर दूर है। अवकाश में अरबों छोटे बड़े तारे हैं। हमारे लिए सूर्य एक ऊर्जा का स्रोत है। वो जलता हुआ गैसों का एक गोला है। उसमें मुख्यतः हाइड्रोजन बहत्तर प्रतिशत है और हीलियम लगभग छब्बीस प्रतिशत है और दो प्रतिशत बाकी घटक। तो सूर्य के लिए हाइड्रोजन ईंधन है। अब तक आधा ही हाइड्रोजन इस्तेमाल किया गया है। सूर्य का गाभा ज्यादा तप्त होता है। सूर्य से ली हुई ऊर्जा के कारण ही पृथ्वी पर जीव सृष्टि टिक सकती है। यदि हम सूर्य और पृथ्वी का वजन तराजू में करना चाहते हैं तो सूर्य के वजन की बराबरी करने के लिए हमें तीन दशमलव तीन लाख पृथ्वियाँ लगेगी।
सूर्य का व्यास पृथ्वी के व्यास के 109 गुना है। सूर्य का वज़न घटता रहता है प्रतिक्षण। सूर्य का वज़न 40 लाख टन से भी कम होता है। आकाशगंगा में तारों के बीच के अवकाश में मौजूद अंतरतारकीय बदलों में तारों का जन्म होता है। हाइड्रोजन और धूल के कण एक साथ घूमना शुरू करते हैं। जैसे ही वो निकट आते हैं तो अधिकतम कणों को आकर्षित करते हैं। इन कणों का गुरुत्वीय बल द्रव्यमान को जोड़े हुए रखता है। बाहर के कण अंदर के कणों को ढकेलते हैं, जो प्रचंड मात्रा में दाब निर्माण करते हैं। एक दूसरे के सामने दबने के कारण तापमान भी बढ़ता है। जब प्रचंड दाब और तापमान हो जाता है, तब अभिक्रिया शुरू होती है। इसमें एक प्रोटॉन और एक इलेक्ट्रॉन होता है। हाइड्रोजन में एक ही प्रोटॉन होता है। प्रोटॉन के साथ ही अभिक्रिया शुरू होती है। चरणों की मालिका के बाद वो हीलियम में रूपांतरित होता है। किंतु कुल मिलाकर प्रोटॉन की जितनी ऊर्जा होती है, उसके मुकाबले में हीलियम की ऊर्जा कम होती है। ये ऊर्जा प्रसारित होती है, इसके कारण अभिक्रिया चलती रहती है। प्रकाश और उष्णता के रूप में ये ऊर्जा प्रकट होती है। इसीलिए ऐसा तारा जो स्वयं प्रकाशित है, उसका जन्म होता है। हमारा सूर्य अधेड़ उम्र का है, अर्थात उसमें अभी 50 प्रतिशत ईंधन बचा है। इससे फ्यूजन अभिक्रिया और 50 करोड़ वर्ष के लिए चल सकती है। कणों का गुरुत्वीय बल गैस कणों को जोड़े रखता है, किंतु उसी समय गर्म गैस का दाब कणों को बिखरने की कोशिश करता है। इन दो विरुद्ध बलों के कारण तारा स्थिर रहता है। तारों की उत्क्रांति। समय के चलते तारों में बदलाव आता है। तारे के द्रव्यमान के अनुसार तारे की आयु निश्चित होती है। ये कुछ दस लाख वर्षों से कुछ अब्ज वर्षों तक हो सकती है। तारे में मौजूद ईंधन जलता है, ऊर्जा का निर्माण होता है, तापमान का नियमन होता है। स्थिर तारा, ईंधन की मात्रा कम होती है। धीरे धीरे ईंधन का जलना समाप्त होता है, तापमान कम होता है, गैस का दाब कम होता है। गैस का दाब और गुरुत्वाकर्षण के कारण स्थिरता नष्ट होती है, तारे की घनता बढ़ती है। अब हीलियम का जलना शुरू होता है, सब ईंधन समाप्त होता है। तारे की अंतिम अवस्था। तारों की अंतिम अवस्था उनके द्रव्यमान पर निर्भर करती है। तारे का आयुर्मान उसके द्रव्यमान पर निर्भर करता है। जितना अधिक द्रव्यमान उतनी छोटी जीवन यात्रा। तारों की अंतिम अवस्था। सूर्य के द्रव्यमान से आठ गुना कम मूल्य द्रव्यमान तारों की अंतिम अवस्था।
सूर्य के द्रव्यमान से 8 से 25 गुना द्रव्यमान वाले तारों की अंतिम अवस्था। सूर्य के द्रव्यमान से 25 गुना अधिक द्रव्यमान वाले तारों की अंतिम अवस्था। सच, कृष्ण विवर से कुछ भी नहीं छूट सकता, प्रकाश भी। पहला कृष्ण विवर 1972 में खोजा गया था। कृष्ण विवर रिक्त जगह नहीं है, बल्कि घनता से बंद किया हुआ मैटर है। अवकाश दूरबीन से हम उन्हें खोज सकते हैं। एक प्रचंड कृष्ण विवर आकाश गंगा के मध्य में है, जिसे सैगिटेरियस ए कहते हैं। उसका द्रव्यमान 4000 लाख सूर्यों के बराबर है। विश्व ऐसी अनंत निहारिकाओं से मिलकर बनता है। विश्व में ऐसी अरबों निहारिकाएं हैं। हमारी निहारिका चक्राकार है, उसे मंदाकिनी नाम दिया गया है। हमें लगता है कि सूर्य ही सबसे बड़ा तारा है, क्योंकि बाकी वस्तुओं से वो बड़ा दिखता है।